हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइजेज बताऊंगा जिसके लिए आपको कम से कम इक्विपमेंट चाहिए, जिम में भी जाने की ज़रूरत नहीं है और आप अपना बेली फैट कम कर सकते हैं। पेट के ऊपर चढ़ा हुआ मांस किसी को पसंद नहीं होता, ये हम सभी जानते हैं। और बेसिक एक्सरसाइज मैं आज आपको बताऊंगा जो आप कर सकते हैं घर पे, किसी भी इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए पहली एक्सरसाइज पहली एक्सरसाइज आप कर सकते हैं वॉकिंग या रनिंग। आप दौड़ लगा सकते हैं या सैर के लिए निकल सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए है। उसके लिए आपको केवल एक अच्छी चीज़ चाहिए है, वो आपके जूते। अगर आपके पास अच्छे एक जोड़ी जूते हैं तो आप कहीं पे भी निकल सकते हैं। और अगर आप रनिंग करने में इंटरेस्ट रखते हैं तो रनिंग तो बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। वो आपका बेली का ही फैट नहीं, पूरे शरीर का ऊपर से नीचे तक पूरा फैट डाउन करती है। और इससे अच्छी कोई एक्सरसाइज हो नहीं सकती है जो बिना इक्विपमेंट के आप कर सकते हैं। तो ये थी दूसरी एक्सरसाइज जो हम नॉर्मल लोगों के पास, हर किसी के पास मिल सकता है, एक साइकिल। आपको ज़रूरत नहीं है गाड़ी में निकलने की। अगर आप ऑफिस जाते हैं, आपका ऑफिस ज़्यादा दूर नहीं है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप साइकिल पे जाएं। एक अच्छा हेलमेट रखें अपनी सेफ्टी के लिए, क्योंकि most of the western countries में आपको हेलमेट के बिना चालान हो जाता है। तो इसीलिए आप साइकिल के ऊपर हेलमेट ज़रूर लगाएं। साइकिल में आपके एफर्ट्स कम लगते हैं, बट आधे घंटे की साइकिल में आप 250 से 300 कैलोरीज बर्न कर सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा कैलोरी, काफ़ी कैलोरीज हैं और काफ़ी कम एफर्ट्स में हैं। और तीसरी एक्सरसाइज अब मैं आपको बताऊंगा, इसको बोलते हैं हम बाईसाइकिल एक्सरसाइज। तो हमने इसमें करना क्या है, आपने लेट जाना है अपने कमर के बल और उसमें आपने जो पेट की मसल्स हैं उनको श्रिंक करना है बेसिकली। तो उससे क्या होएगा, आपकी मसल्स टोन हो जाएंगी। आपको अपने हाथ सिर के पीछे रखने हैं, पैरों को उठाना है और चेस्ट को, अपनी छाती को वहीं पे रखना है।
और आप अपने हाथों से टच करने की कोशिश करो, अपने सिर से टच करने की कोशिश करो, ऊपर उठो और फिर वापस जाओ। और ये आपने तीन सेट करने हैं और एक सेट के अंदर आपको 12 से 15 रिपीटेशन होने चाहिए। आप इसको एक एक टाइम पे 12 से 15 बार करो और उसको तीन बार रिपीट करो। इस दौरान आपको सांस धीरे धीरे लेना है और धीरे धीरे छोड़ना है। इसमें आपको ज़्यादा हाँफने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हमारी नेक्स्ट exercise है the captain's chair leg raise. ये क्या है? ये थोड़ा इंग्लिश का वर्ड है, बट इसमें हमने क्या करना है, नॉर्मली जो आप फोटो में देख सकते हैं जो पीछे पैडेड चेयर है वहाँ पे हमने अपनी कमर लगानी है, अपने हाथों को दोनों जो हमारे सामने डंडे हैं उनसे पकड़ना है। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप नॉर्मल घर पे चेयर के ऊपर भी कर सकते हैं। बेसिकली ये कुर्सी के ऊपर करने वाली exercise है। आपको अपनी कमर को सीधा रखना है और अपने पैरों को, अपने घुटनों को अपनी चेस्ट के पास लेके आना है। फिर अपने घुटनों को नीचे करना है, फिर चेस्ट के पास लेके आना है। बहुत शुरू में आपसे बहुत ज़्यादा नहीं होगी तो इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि शुरू में धीरे धीरे करें। फिर भी इसके आप थ्री सेट करें। पहले सेट में बारह से बीस के बीच में करें, फिर दूसरे सेट में अगर आपसे बारह से सिक्सटीन होते हैं तो वो करें, फिर तीसरे सेट में अगर बारह से बारह तेरह होते हैं तो आप उतने कर सकते हैं। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि तीन सेट ज़रूर करें। उसके बाद हमारी अगली exercise है बॉल क्रंच। इसमें हमें क्या करना है, जो हमें बड़ी बॉल लेनी है जो आप फोटो में देख रहे हैं, अगर आपके पास है तो ये ज़्यादा महंगी नहीं होती, सस्ती है। आप अमेज़ोन से भी ख़रीद सकते हैं और आप अपने लोकल जो रिटेलर है जिसके पास गेमिंग का सामान है उसके पास ज़रूर मिलेगी। इसमें हमें क्या करना है, ये exercise बहुत ज़्यादा स्टेबलाइजेशन चाहिए है हमें। इसमें आपकी काफ़ी सारी मसल्स यूज़ होती हैं और ओबियस सी बात है, जैसे मैंने बताया एक exercise बॉल इसमें हमें चाहिए। इसमें आपको करना क्या है कि जो बॉल है उसके ऊपर आपने अपनी कमर रखनी है, पैरों को जमा के रखना है ग्राउंड पे अच्छे से, और फिर आप अपने हाथ हैं वो आप अपनी छाती के पास या फिर अपने सिर के पीछे रखने हैं। फिर आपने अगर सिर के पीछे रखे हुए हैं तो आपने ऐसे जोर लगाते हुए अपनी पेट की नसों को, मसल्स को, एब्स को खींचना है और आगे की तरफ आना है, अपने आप को आगे की तरफ लीन फॉरवर्ड करना है।
और फिर पीछे जाना है वापस। बॉल को स्टेबल रहने दें और ऐसे ऊपर और नीचे आए, जैसे आर्मी वाले जो वो पेट की exercise करते हैं, क्रंच करते हैं, एग्जैक्टली सेम वे। इसमें आपने अपने आप को हर्ट नहीं करना है, इसमें काफ़ी स्टेबिलिटी आपको चाहिएगी। अगर आप बिगिनर हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि शुरू में आम, सेट के अंदर ओनली फोर फाइव रिपीटेशन ही रखें, बट जैसे जैसे ग्रेजुअली आपका स्टेमिना बढ़ जाए, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए, तो मैं फिर आपको बोलूँगा कि एक से तीन, तीन सेट ज़रूर करें और एक सेट के अंदर फिफ्टीन रिपीटेशन रखें। तो कहने का मतलब टोटल हमने फोर्टी फाइव टाइम्स करना है, ये पैंतालीस बार करना है, बट तीन के सेट में एक बार पंद्रह का किया एक सेट, फिर दोबारा फिर पंद्रह बार किया हमने ये, और फिर तीसरी बार फिर पंद्रह बार किया। हमारी अगली exercise है वर्टिकल लेग क्रंच। इसमें क्या करना है, इसमें आपने कमर के बल ज़मीन पे लेट जाना है और ये रेगुलर क्रंच की तरह है, बट इसमें आपको अपने पैर बिल्कुल सीधे नब्बे डिग्री पे रखने हैं और ये करने से आपके जो एब्स हैं ये बहुत ज़्यादा वर्कआउट करेंगे और बहुत ज़्यादा टफ इनके ऊपर, अम, वर्कआउट होगा, बहुत ज़ोर पड़ेगा। इसमें क्या करना है, आपने कमर के बल लेट जाना है, अपने पैरों को नाइन्टी डिग्री पे उठा के रखना है, अपने हाथों को सिर के पीछे रखना है और फिर आप अपने शोल्डर्स को और अपने अपर बॉडी को उठाना है और अपने पैरों को पीछे की तरफ सिर से टच करने के लिए लेके जाना है। और पूरे टाइम जब आप ये Exercise करें, लेगों को, पैर्स को हमने, अपने पैरों को हमने बिल्कुल ऊपर ही रखना है हवा में 90 डिग्री पे। और फिर 90 डिग्री से आप अपने पैरों को सिर की तरफ लेके जाओ और सिर को अपने हाथों को सिर के पीछे रखें, सिर को आगे पैरों की तरफ लेके आए। जैसे आप सांस नॉर्मली तब लें जब आप ऊपर की तरफ ज-, जा रहे हैं, और जब आप वापस लेट रहे हैं तब आप सांस को छोड़ें। एग्जैक्टली सेम वे हमने ये Exercise तीन बार करनी है पंद्रह के रिपीटेशन में। उसके बाद हमारी नेक्स्ट Exercise है रिवर्स क्रंच। रिवर्स क्रंच दुनिया की सबसे अच्छी एक्सरसाइजों में से है और पेट को कम करने के लिए तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। बहुत ज़्यादा लोग दुनिया में जिनकी सिक्स पैक ऐब हैं, 90% लोग इस Exercise को करते ही हैं। इसमें करना क्या है, हमें कमर के बल सीधे लेट जाना है ज़मीन के ऊपर, हाथों को साइड में रखना है और फिर पैरों को, दोनों पैरों को साइड में, दोनों पैरों को इकट्ठे करके अपने पैरों को ज़ोर से उठाना है ऊपर की तरफ। और फिर हमें जितना पीछे की तरफ लेके जा सकते हैं सिर की तरफ लेके जाएं, हाथों को पीछे ही रखें और अपने आप को जैसे आप फोटो में देख रहे हैं एग्जैक्टली ऐसे 90 डिग्री से भी ऊपर आप अपने सिर को वहीं पे रखें, ज़मीन पे रखें। अपनी कमर को, अपने पैरों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो, आप जितना ज़्यादा स्ट्रेच कर सकते हो। अगर आप छोटी उम्र के हैं तो मुझे पता है कि आप अपने सिर के पीछे भी पैरों को लगा सकते हो, तो वो तो बहुत अच्छी बात है। बट अगर जो थोड़ी बड़ी उम्र के हैं तो इनिशियली आपको परेशानी आएगी, बट विद इन आप दो वीक के अंदर ये चीज़ कर सकते हो ईजिली। और इससे क्या है कि जो आपकी टमी के ऊपर और जो लोअर टमी का फैट है वो दोनों ही मेल्ट होंगे और आपको बहुत अच्छी टोन मसल मिल जाएंगी। ये सारी जो एक्सरसाइजें मैंने बताई हैं ये आपकी टमी को फ्लैट कर सकती हैं अगर आप रेगुलरली हर दिन करते हो, और इसमें आपको कोई एडिशनल इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है और आपको एक महीने के अंदर आपको रिजल्ट दिखने शुरू हो जाएंगे। और अगर आप रेगुलरली तीन महीने कर लेते हो तो आप खुद ही अपने फ़ोटोज़ देख लेना, डेफिनेटली रिजल्ट्स मिलेंगे। और आप मेरे को बताना कि ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़, और कोई कमेंट ज़रूर करें। मैं आपको बताऊंगा कि और एक्सरसाइजेज क्या कर सकते हो आप जिम में जाते हो तो, और कौन सी कौन सी exercise आपको करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए। Thank you दोस्तों।